बीसवीं सदी के महान संतों में उत्तराखंड के नीम करोली बाबा का नाम शुमार है। कहा जाता है कि करोली बाबा के पास दिव्य शक्तियाँ थीं। उन्हें बजरंग बली का अवतार भी माना जाता था। नीम करोली बाबा धनवान होने को मनुष्य की उपयोगिता मानते थे, जिसे हर कोई प्राप्त करना चाहता था। लेकिन सही मायने में उनके अनुसार धनवान कौन कहलाता है, आइए जानते हैं। धन की उपयोगिता। नीम करोली बाबा के सिद्धांत के अनुसार यदि किसी इंसान के पास धन है तो उसे धनवान मान लेना ही सही नहीं है। आपको उस धन की सही उपयोगिता के बारे में पता होना जरूरी है, तभी आप धनवान कहलाएँगे। इस प्रकार के धन का कोई लाभ नहीं है जो धन जरूरतमंद के काम न आ सके। धन का सही उपयोग ही धनवान के लिए सर्वोपरि है। हर इंसान का कर्तव्य है कि वह अपने धन का इस्तेमाल पहले जरूरतमंदों के लिए करे। धन का वितरण। महाराज जी का सिद्धांत कहता है कि यदि आप धन का वितरण नहीं करेंगे तो आप उसे भरेंगे कैसे? यदि आपने धन का कोष खाली नहीं करेंगे तो निश्चित तौर पर वो एक न एक दिन खत्म हो जाएगा। क्योंकि ईश्वर हमेशा ऐसे धनवान व्यक्तियों को ही चुनते हैं जिनके हृदय में गरीबों और जरूरतमंदों के प्रति स्नेह रहता है। यदि आपके दिल में किसी दूसरे के लिए सहायता का भाव नहीं है तो आप धन का केवल संचरण करते जा रहे हैं। ऐसे में आप समझ लीजिए कि आप बहुत समय तक धनवान नहीं रहेंगे।